नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel IAS Prep पर। सोशल वर्क सेकंड पेपर के अंतर्गत पहला मेजर टॉपिक समाप्त हो चुका है और आज सेकंड मेजर टॉपिक यानी कि आप देखते हैं सिलेबस में हेडिंग पड़ी हुई है, तो निर्बल वर्गों की समस्याएं, ये सेकंड मेजर टॉपिक है हमारा और सेक्शन ए में ही इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें बच्चों, महिलाओं, वृद्धों और पिछड़ी जातियों, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों की समस्याएं हैं। तो अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और पिछड़ी वर्गों की समस्याओं को हमने पहले टॉपिक के अंतर्गत ही डिस्कस कर लिया है। देखिए, पूरा सिलेबस कवर करना है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि अलग अलग बिल्कुल सीक्वेंस से वैसे ही करें, कंप्लीट मटेरियल होना चाहिए। वैसे हम सीक्वेंस से ही चल रहे हैं, लेकिन जहाँ पर बात आती है वहाँ पर कंप्लीट हम उसको कवर कर लेते हैं। तो फर्स्ट टॉपिक के अंतर्गत ही हमने एस सी, एस टी और ओ बी सी ये समस्याएँ डिस्कस कर ली हैं। हमको बच्चों से संबंधित समस्याओं को डिस्कस करना है, महिलाओं से संबंधित बहुत सारी समस्याएँ हम डिस्कस भी कर चुके हैं, जैसे कामकाजी महिलाएँ होती हैं उनकी समस्याएँ, और ऐसे ही हमने तलाक की समस्या डिस्कस की है। ऐसे ही हमने जब महिला सशक्तिकरण करेंगे तो और भी जो भी समस्याएँ होंगी उनको दूर करके ही तो करेंगे। तो खैर ये सब होता रहेगा। आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है बच्चों से संबंधित समस्याएँ। बच्चों से संबंधित जो समस्याएँ हैं इन पे जो प्रश्न पूछे गए हैं 2015 के प्रश्न पत्र में आप देख सकते हैं, इसके पहले भी आप देख सकते हैं। इसमें विकलांगता को लेकर बहुत प्रश्न पूछा गया है। एक तो मेंटल डिसऑर्डर और इस पर MENTal disability पर प्रश्न पूछा गया है, डिसऑर्डर नहीं कहेंगे, डिसेबिलिटी पर, और दूसरा फिजिकल पर भी पूछा गया है। तो आज हम इसके बच्चों संबंधी समस्याओं में से पहला टॉपिक मानसिक विकलांगता को पूरा कवर करेंगे और फिर उसको कवर कर लेंगे जब शारीरिक विकलांगता, जिसको नॉर्मली विकलांगता वैसे ही कहते हैं, उसके बाद में हम जो सामाजिक कार्य की कार्यकर्ता की भूमिका है उसको देखेंगे। तो मैसेज फटाफट मत करने लगिए। सामाजिक कार्यकर्ता की भूमिका वैसे वो तो पढ़ाने की कोई चीज़ ही नहीं है, क्योंकि फर्स्ट पेपर में हम पढ़ चुके हैं, सेकंड में उसको अप्लाई करना है, फिर भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो बच्चों से संबंधित समस्याएं हैं, अगर इसकी भूमिका की बात करें, चाहे वो आपके एस्से में लिखना हो आपको, चाहे वो यहाँ पर ही लिखना हो, यहाँ पर भूमिका लिखने की उतना ज़्यादा आपके पास स्कोप नहीं है, ज़रूरत की बात यहाँ पे नहीं, यहाँ पे स्कोप ही नहीं है, लेकिन फिर भी हम देखेंगे। बच्चे समाज की नींव होते हैं, वो पूरी तरह से अपने माता पिता अथवा अभिभावकों पर आश्रित होते हैं। कोई भी बच्चा आप जानते हैं जो महीने भर का हो और फट से जाके जॉब ज्वाइन किया हो, ऐसा कोई बच्चा है? अब ये उदाहरण मत दीजिएगा, बारह साल के बच्चे को गूगल में नौकरी लगी, ठीक है, वो बारह साल का हो गया तब लगी, उसके पहले बच्चों की परवरिश समाज को दिशा देने का काम करती है, क्योंकि आगे चलकर वही हमारे देश के नागरिक बनते हैं, राष्ट्र रूपी नौका के भावी नाविक वही होते हैं। कच्ची मिट्टी के समान बच्चे होते हैं। जैसे कुम्हार मिट्टी को जिस तरह से चाहे वैसा रूप दे दे, घड़ा बना दे, दिया बना दे, है ना, मूर्ति बना दे, कुछ भी कर दे, ठीक वैसे ही ये भी होते हैं। जैसा रंग रूप और आकार दिया जाता है वैसे ही वो बन जाते हैं। सामान्य स्थिति होने पर बच्चों की परवरिश आसान होती है, परंतु यदि बच्चे मानसिक और शारीरिक रूप से विकलांग हों तो बहुत समस्याएँ होती हैं। उन माँ बाप से आप पूछिए जिनके बच्चे ऐसे होते हैं, उनका जीवन कितना कठिन हो जाता है, कैसे वो उनको पालते हैं। और जब ऐसी कठिन समस्या होती है तो बच्चों के लिए तो ये कष्टदायी है ही है, माँ बाप के लिए, परिवार के लिए बहुत कष्टदायी होती है। ये समस्या तब और गंभीर हो जाती है जब परिवार की आर्थिक स्थिति कमज़ोर होती हो। कमज़ोर होती है तो वो चाहते हुए भी बहुत सारे, जैसे इलाज के लिए जो ज़रूरत चीज़ें हैं, ज़रूरी चीज़ें हैं, ऐसे ही उनको अच्छे स्कूल में डालना जहाँ पर उनको कुछ सिखाया पढ़ाया जा सके, ये सब नहीं हो पाता है। ऐसे बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास में और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने में, आत्मसम्मान का भाव जगाने में निरंतर प्रयास की आवश्यकता होती है। इसके लिए कई बार बच्चे उपेक्षा के शिकार हो जाते हैं, उन्हें अपना जीवन दूसरों की दया दृष्टि पर बिताना पड़ता है। इससे उनके अंदर जो भी कौशल होता है, कई बार इन बच्चों के अंदर बहुत इतना बड़ा टैलेंट छुपा होता है, क्योंकि हो सकता है कोई बोल ना पा रहा हो, हो सकता है कोई ज़्यादा सोच ना पा रहा हो, लेकिन उसकी आर्ट अच्छी हो सकती है। ऐसे बहुत सारे कौशल हो सकते हैं, तो ये छुप जाते हैं विकलांगता के पीछे, इन पर कोई ध्यान नहीं देता है। खैर, ये भूमिका हो गई। अब हमको मानसिक विकलांगता के बारे में एक टॉपिक उठाना है और मानसिक विकलांगता के बारे में यहाँ पर पढ़ना है। मानसिक विकलांगता जिसे MENTAL disability कहते हैं, ठीक है। आगे और शब्द से हम रूबरू होंगे, बहुत सारे शब्द हैं, उसको एक जगह पे हमने रखा है और कम से कम डेढ़ दो पेज उस पर हम डिस्कस करेंगे। एक व्यापक विकृति है जो 18 वर्ष की आयु से पहले या दो से अधिक रूपांतरित व्यवहारों में और महत्वपूर्ण रूप से संज्ञानात्मक प्रक्रिया के विकार और न्यूनता के रूप में दिखता है। बच्चे में भी हो सकता है, वयस्क में भी हो सकता है, किशोर अवस्था में भी, ठीक है ना। ऐतिहासिक रूप से इसे बौद्धिक क्षमता यानी आईक्यू के 70 के आईक्यू जो नापा जाता है तो उसमें 70 यानी कि 70 के नीचे जब होता है तो इस रूप में उसको परिभाषित किया जाता है। अब आपको यहाँ पर तुरंत इंस्ट्रूमेंट लगा के नापना नहीं है, बस इतना जानिए, बहुत है। पहले कभी इसे लगभग पूरी तरह अनुभूति पर केंद्रित माना जाता था, पर अब इसकी परिभाषा में मानसिक क्रियाकलाप से संबंधित एक घटक अपने वातावरण में व्यक्ति के कार्यात्मक कौशल और दोनों को शामिल किया जाता है। वातावरण और कार्यात्मक कौशल दोनों को शामिल किया जाता है। तो इस तरह से अब जो है धीरे धीरे जैसे हर क्षेत्र में डेवलपमेंट हो रहा है, इसमें भी हुआ है। मेडिकल का मामला है या साइकोलॉजी का मामला है, और सामाजिक तौर पर तो आप देख रही हैं, देख ही रहे हैं। समाज कार्य में अगर हम इसको डिस्कस कर रहे हैं सोशल वर्क में, तो ये इंपॉर्टेंट है ही है इस क्षेत्र के लिए भी।
संकेत तथा लक्षण क्या होते हैं जिसके आधार पर हम जान सकते हैं कि बच्चे में कुछ मानसिक विकलांगता है। मानसिक विकलांगता वाले बच्चे अन्य बच्चों की तुलना में बाद में बैठना, घुटनों के बल चलना, पैरों पर चलना या बोलना सीख पाते हैं। मानसिक विकलांगता वाले वयस्कों और बच्चों दोनों में कुछ विशेषताएँ देखी जाती हैं, जैसे मौखिक भाषा के विकास में देरी, देर में वो बोल पाते हैं। स्मृति कौशल की न्यूनता होती है, यानी कि जो चीज़ें उनको एक बार सिखाई पढ़ाई जाती है तो याद ही नहीं रह जाती है, सीख भी नहीं पाते हैं, जो कुछ भी सीखा वो भूल जाते हैं। सामाजिक नियमों को सीखने में कठिनाई होती है, आचार व्यवहार, किसी से मिलना जुलना, कैसे नमस्ते करना है, अभिवादन करना है, तो कुछ भी वो सीखने में उनको दिक्कत होती है, देर से सीखते हैं या सीख ही नहीं पाते हैं। समस्या का हल करने के कौशल में भी कठिनाई होती है। अब आप उनको अगर कोई समस्या है उनको उनको हल कर रहे हैं, उनको सिखा रहे हैं कोई चीज़, तब भी उनको समस्या होती है। स्वयं सहायता या खुद अपनी देखभाल करने की क्षमता जैसे कौशल के अनुकूल व्यवहार में के विकास में भी देरी होती है। खुद भी अपनी मदद करने के लिए वो जो चीज़ें आवश्यक होती हैं उनको नहीं सीख पाते हैं। सामाजिक निषेध का अभाव होता है, ठीक है। संज्ञात्मक कामकाज की सीमाएँ मानसिक विकलांगता वाले बच्चों के एक सामान्य बच्चे को तुलना में धीमी गति से सीखने, विकसित होने का कारण बनती हैं और ये बच्चे भाषा सीखने, सामाजिक कौशल विकसित करने और अपने निजी ज़रूरतों जैसे कपड़ा पहनने, खाने की ज़रूरतों का ख्याल रखने, इसमें ज़्यादा समय ले सकते हैं। वो किसी चीज़ को सीखने में ज़्यादा समय ले सकते हैं, पुनरावृत्ति की ज़रूरत होती है, यानी कि बार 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 उनको सिखाया जाएगा, लेकिन वो सीख ही नहीं पाएंगे क्योंकि वो मानसिक रूप से मंद हैं। एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ, कभी ऐसे लोगों को बुरी दृष्टि से मत देखिएगा कि अब हम बड़े जानकार हो गए और मानसिक रूप से मंद व्यक्ति कोई मिले तो उसको सब बताने लगे कि हाँ तुम तो याद नहीं कर सकते, है ना। अगर ऐसे है तो सबसे बड़े मानसिक रूप से मंद आप ही हैं, आपको तो बिल्कुल बुद्धि नहीं है अगर आप ऐसा उनको चिढ़ाने के लिए कर रहे हैं, है ना। और भारत सरकार, मोदी जी ने तो उनको दिव्यांग कहा, तो वो विकलांग नहीं दिव्यांग ही हैं। वास्तव में सही बात यह है, पहचानने की ज़रूरत है हम लोगों को उनके अंदर क्या छुपा हुआ है। वे किसी चीज़ को सीखने में ज़्यादा समय लेते हैं, पुनरावृत्ति की ज़रूरत होती है, सीखने के स्तर दक्षता की ज़रूरत पड़ सकती है। फिर भी वो जैसे अगर बच्चे की बात करें तो उसमें हर बच्चा सीखने, विकसित होने और समुदाय में हिस्सा लेने वाला एक सदस्य बन जाता है। कई बार ये लोग इतने, जैसे कोई बोल नहीं पाता या उसको बोलने में दिक्कत है, सामान्य हाव भाव उसका नहीं है, लेकिन उसमें कभी-कभी इतने टैलेंट भरे होते हैं, आपने देखा होगा और आप यूट्यूब पे भी आप सर्च करके देख सकते हैं। और अब तो टीम है क्रिकेटर, मतलब पता चला वो देख नहीं पाते हैं और दिव्यांग हैं, विकलांग हैं, जो भी आप दिव्यांग शब्द ही अब उपयोग कीजिएगा, प्रश्न पत्र में जब आएगा तब भी वहाँ पे दिव्यांग लिखा होगा, उत्तर भी आपको ऐसे ही लिखना है। तो ये सारी चीज़ें हैं। मानसिक रूप से विकलांगता को हम डिस्कस कर रहे हैं, तो इसमें बचपन के प्रारंभ में हल्की मानसिक विकलांगता अगर है तो 50 से 69, यानी फिफ्टी टू सिक्सटी नाइन, पचास से उनसठ की बात, सॉरी उनहत्तर, सॉरी उनहत्तर, पचास से उनहत्तर समझी नहीं जा सकती। और जब तक कि बच्चे स्कूल नहीं जाते, अगर इतना है उनमें विकलांगता तो तब तक नहीं समझ सकते जब तक स्कूल नहीं जाए। जब स्कूल जाएंगे तो वहाँ पे देखेंगे, इनकी पहचान होगी। यहाँ तक कि जब खराब शैक्षणिक प्रदर्शन करेंगे तब भी बहुत आसानी से नहीं आप जान सकते हैं, है ना। जब इनका वहाँ पे रिजल्ट आएगा तो आप देखेंगे प्रदर्शन इनका सही नहीं रहेगा। तो हल्की मानसिक विकलांगता या भावनात्मक व्यवहार संबंधी गड़बड़ियों का आकलन करने के लिए विशेषज्ञता की ज़रूरत पड़ सकती है कि आपको बिल्कुल जानना ही है एक्यूरेट वास्तव में स्थिति है क्या। कौन देता है ये सब ध्यान? जल्दी कोई ध्यान देता ही नहीं है। जब बच्चा नहीं सीख पाता तो कहता है अरे इसका मन नहीं लग रहा है पढ़ने में। असलियत ये होता है कि कई बार बच्चा बहुत मेहनत करता है, वो चाहता है कि वो कर ले, नहीं कर पाता है, लेकिन माँ बाप या अभिभावक, स्कूल के टीचर्स, प्रबंधन कोई इस पर ध्यान नहीं देता। वो कहता है ये निकम्मा है, ये पढ़ नहीं रहा है, ये घूमता है इधर उधर, और उसको और मार पड़ती है, वो बच्चा भी धीरे धीरे पढ़ाई से दूसरी तरफ मुड़ जाता है। तो ये सही नहीं है। ये हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम में ये समस्या है। एजुकेशन सिस्टम की इस समस्या को दूर की जाने की ज़रूरत है। आप कहीं भी सुलह सुझाव दीजिए, सलाह लिखिए, तो इसको बताइए कि देखिए हर बच्चे का आईक्यू लेवल एक की तरह नहीं होगा। ऐसे नहीं होगा कि क्योंकि एक ही क्लास में अगर सौ बच्चे पढ़ रहे हैं तो एक फर्स्ट आएगा और एक सौ नंबर पे होगा। और इसमें सौ नंबर वाला कोई ज़रूरी नहीं है कि कम मेहनत करता हो, हो सकता है सौ नंबर पे आने वाला फर्स्ट नंबर पे आने वाले से ज़्यादा मेहनत कर रहा हो। तो इस पे ध्यान दिए जाने की ज़रूरत है। हल्की मानसिक विकलांगता वाले व्यक्ति जब वयस्क होते हैं तो उनमें बहुत से स्वतंत्र रूप से रहने और लाभकारी रोजगार करने में सक्षम हो जाते हैं। कई बार उनमें सुधार हो जाता है। औसत मानसिक विकलांगता यानी आईक्यू जो थर्टी फाइव से फोर्टी नाइन लगभग जीवन के पहले साल के भीतर स्पष्ट हो जाती है। औसत मानसिक विकलांगता वाले बच्चों को विद्यालय, घर और समुदाय में काफ़ी समर्थन की आवश्यकता होती है, क्योंकि ये बहुत कमज़ोर हो गए ना अब, बिल्कुल इनका दिमाग काम नहीं कर रहा है, ताकि वे उन जगहों पर पूरी तरह से भागीदारी कर सकें। वयस्क के रूप में एक सहायक सामूहिक घर में अपने माँ बाप के साथ ही रह सकते हैं। महत्वपूर्ण सहायक सेवाओं के जरिए उनकी मदद की जा सकती है, जैसे उनका वित्तीय प्रबंधन करके। अधिक गंभीर मानसिक विकलांगता वाले व्यक्ति उसके या उसकी, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो, लड़का हो या लड़की हो, को पूरे जीवन काल तक अधिक गहन समर्थन और निगरानी की आवश्यकता होती है। अब बताइए, माँ बाप हैं, अब माँ बाप तो क्या बच्चे के पूरे जीवन काल तक रह सकते हैं? संभव ही नहीं है। तो तब तक तो वो सेवा करेंगे, और ऐसे व्यक्ति से जल्दी कोई शादी भी करना नहीं चाहेगा। ऐसी स्थिति में समस्या ये होती है कि इनका जीवन एक समय इस स्थिति में पहुंच जाता है कि डेथ हो जाए, इच्छा मृत्यु की भी मांग ऐसी कंडीशन में भी की जा सकती है, लोग करेंगे, क्योंकि इनकी अगर मृत्यु हो जाए तो इनको कम से कम इस दुख से छुट्टी मिल जाए, छुटकारा मिल जाए। तो इस स्थिति में जीने से क्या मत फ़ायदा है, और फ़ायदा नुकसान की यहाँ पे कोई बात ही नहीं, कितना कठिन है। मानसिक विकलांगता के अब हम कारण देखेंगे। मानसिक विकलांगता के लिए डाउन सिंड्रोम, घातक अल्कोहल सिंड्रोम और फ्रजाइल एक्स सिंड्रोम, ये तीन सबसे आम जन्मजात कारण उत्तरदायी होते हैं। क्या जन्मजात होती है? हाँ, अभी सब समझ में आपको आ जाएगा।
हालांकि चिकित्सक चिकित्सक कई अन्य कारण भी इसके लिए मानते हैं, लेकिन ये तीन आप अगर आपको लिखना है तो ये ध्यान रखिए, ये तीनों सिंड्रोम का नाम इसको लिखिएगा। सबसे आम है आनुवांशिक स्थितियां। विकलांगता कभी-कभी माता-पिता से विरासत में मिले असामान्य जीन की वजह से होती है। कुछ माता-पिता की जैसे आदतें, जैसे हरकतें होती हैं, अब वो पता चला पूर्ण रूप से वो विकसित नहीं है तो उनका असर बच्चों पे जाता है। जीन गठबंधन या अन्य कारणों से भी ऐसा हो सकता है। अब इसमें विभिन्न पहलुओं पे हम नज़र डालेंगे कि कैसे कैसी स्थितियों में क्या-क्या हो सकता है। गर्भाशय के दौरान अगर कुछ समस्याएं हैं, गर्भावस्था है यानी कि जब माँ के पेट में बच्चा है उस समय जब भ्रूण का विकास ठीक से नहीं हो पाता है तो मानसिक विकलांगता आ सकती है। उदाहरण के लिए भ्रूण को, को भ्रूण कोशिका जो है उनके कोशिकाओं के बढ़ने के समय जिन तरीके से उनका विभाजन होता है उसमें समस्या हो सकती है। अगर उसमें समस्या आ गई, उसमें कुछ प्रॉब्लम है तो क्या होगा, फिर भ्रूण सही से विकसित नहीं हो पाएगा। जो औरतें शराब पीती हैं, देखिए यहाँ पिट लिख गया है, पीती हैं, या गर्भावस्था के दौरान रुबेला, रुबेला क्या है, ये प्रश्न भी पीटी में पूछा जाता है कि एक वायरल रोग जिसमें चेचक जैसे दाने निकलते हैं, अगर रुबेला किसी महिला को हो गया तो ये संक्रमण वाले रोग हैं, संक्रमित रोग हैं, तो उसके बच्चे को भी मानसिक विकलांगता हो सकती है। तो अब तो बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं, इंजेक्शन दिया जाता है और गर्भावस्था के दौरान और बचपन में भी दे दिया जाता है कि ऐसी भविष्य में समस्याएं ना हो। अगर कोई लड़की को पहले दे दिया गया तो माँ जब वो बनेगी तब ऐसी समस्या, लेकिन टीकाकरण इसके लिए ज़रूरी है, इसके लिए जागरूकता फैलाने की ज़रूरत है। अब बात आएगी कि सामाजिक कार्यकर्ता क्या करेगा, तो यही सब काम वो करेगा, लेकिन आप लोग परेशान रहते हैं। एक्चुअली खुद को सामाजिक कार्यकर्ता की जगह रख के देखते नहीं है, ठीक है ना। टीका लेके जाके बांटना नहीं है, लिखना ही है, थोड़ा सा फीलिंग लाइए, सोचिए, वैसा तो हो जाएगा। जन्म के समय समस्याएं, बच्चा जब जन्म ले रहा होता है तो जन्म होने से प्रसव पीड़ा और जन्म के समय जब माँ को प्रसव पीड़ा हो रही है और जब उसका जन्म हो रहा है, अगर बच्चे को लेकर समस्या हो गई, जैसे उसे पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाया, अब वो जब बच्चा बाहर आ रहा है उस समय अगर उसको ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है तो उस समय के ऑक्सीजन न मिलने के कारण पूरी जिंदगी उसको झेलना पड़ सकता है। मस्तिष्क में खराबी आ जाएगी और जो भी लड़का लड़की जो भी होगा उसके विकास में खामी हो सकती है और वो मानसिक रूप से विकलांग हो सकता है। तो इसलिए अब बात क्या आती है, फिर मैं यहाँ पे बताया दे रहा हूँ आपको, लेकिन अब आप लोग समझने के नहीं तैयार हैं। अब जो सामाजिक कार्यकर्ता होगा तो वो संस्थागत प्रसव कराने की सलाह सबको देगा, जागरूकता फैलाएगा, है ना, वहाँ पर ले जाने में मदद करेगा, जैसे आशा बहन है और जो अगर समाज में सब लोग जागरूक हो जाए, वैसे बहुत सुधार भी हुआ है, तो वहाँ पर जाके जब प्रसव होगा तो पूरी व्यवस्था के साथ होगा, वहाँ पे ट्रेंड लोग होंगे, जो नर्सेज होंगी, डॉक्टर्स होंगे, ठीक है ना। ऐसे ही लिखिए। कुछ खास तरह से रोग या विषाक्तता हो जाए, अगर चिकित्सा की देखरेख में कुछ कमी हो गई, अपर्याप्त चिकित्सा हुई, जैसे काली खांसी, खसरा, दिमागी बुखार, ऐसा कुछ हुआ तो इससे भी विकलांगता हो जाती है। बच्चों को इससे बचाया रहना चाहिए। सीसा और पारे जैसी विषाक्तता से ग्रसित होने से भी दिमाग की क्षमता कम हो जाती है, है ना। मिनीमाता रोग जैसे होता है, इस तरह की जब समस्या आती है, अब जब बच्चा ही बीमार होगा तो उसके ऊपर तो असर पड़ना ही है। आयोडीन की कमी जो दुनिया भर में 20 लाख लोगों को प्रभावित कर रहा है, बहुत बड़ी समस्या है ये आयोडीन की कमी। कितना कम खर्च में ये काम हो सकता है, लेकिन लोग इस पे ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। तो आयोडीन की कमी के कारण, तो जब आयोडीन की कमी होती है तो इससे आपको पता है घेंघा रोग हो जाता है, गंडमाला इसको कहते हैं। थायराइड की ग्रंथि इसमें क्या होती है, बढ़ जाती है। पूर्ण रूप से क्रेटिनिज्म, थायराइड के कारण जो रोग पैदा होता है, जिसे आयोडीन की ज़्यादा कमी से ये होता है और इसके कारण विकलांगता हो जाती है, ठीक है ना। ये ज़्यादा आम है, बुद्धि का थोड़ा नुकसान इसमें होता है। दुनिया में कुछ क्षेत्र जिनकी प्र-, इसकी प्राकृतिक कमी और सरकारी निष्क्रियता के कारण गंभीर रूप से प्रभावित हुए हैं। भारत में सरकार ने प्रयास किया, देखिए टेलीविज़न पे, रेडियो पे, पेपर में आप देखेंगे ना कि जो भी आप कहीं भी जरा सा देखेंगे थोड़ी देर चैनल, तो कुछ समय पहले तो आयोडीन नमक का इतना ज़्यादा एडवर्टीजमेंट किया गया कि अब लोगों ने इसको अपनाना चालू कर दिया है। और वो जो डो ऐसे रोड़ी रोड़ी वाला नमक आता है उसको खाना लोगों ने कम किया है, ठीक है ना। और उसको भी शुद्ध करके खाया जा सकता है, उसमें भी है ऐसा, लेकिन आप कितना कम पैसा लगता है नमक पे, लेकिन लोग उस पर भी ध्यान नहीं देते। भारत में सबसे अधिक 500 मिलियन लोग आयोडीन की कमी, चौवन लाख लोग ये गंडमाला यानी कि ये घेंघा, और 20 लाख लोग थायराइड की समस्या से पीड़ित हैं। ये सब बहुत बड़ी समस्याएँ हैं। ये समस्याएँ जिनको होंगी, इसमें कहने का मतलब है कि उनके बच्चे निश्चित रूप से मानसिक रूप से विकलांग पैदा होंगे, उनको भी समस्याएँ होंगी। तो अगर इससे बचना है तो बच्चा तो बाद में आएगा, उसको तो खिलाना ही है, सबसे पहले माँ की, माँ का पोषण जरूरी है। और जब स्वस्थ माँ होगी तो बच्चे तो स्वस्थ होंगे ही। आयोडीन की कमी से जूझ रहे अन्य प्रभावित देश देखें, चीन है, कजाकिस्तान है, यहाँ व्यापक रूप से आयोडीन से संबंधित कार्यक्रम चलाए गए हैं, जिससे कि धीरे-धीरे इन समस्या से निजात पाया जा रहा है। दुनिया में जो अकालग्रस्त हिस्से हैं, जहाँ पर भी अकाल पड़ते रहते हैं, अभी भी अफ्रीकी कंट्रीज़ में आप जाएंगे, इथोपिया का उदाहरण आप ले लीजिए, तो वहाँ पे कुपोषण के कारण भी भाई जब बच्चे को खाने पीने के सही से नहीं मिलेगा, कुपोषित हो जाएगा, तो उसका दिमाग कहाँ काम करेगा, उससे बात करोगे तो बात ही नहीं कर पाएगा, वो समझ ही नहीं पाएगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो कुपोषण भी एक बहुत बड़ी समस्या है।
अब हम बात करेंगे मानक बुद्धि परीक्षण की, जिसके आधार पर ये जाना जाता है कि कोई विकलांग है मानसिक रूप से या नहीं। ऐसा प्रश्न आप सोचेंगे कैसे आएगा, कभी पूछा जा सकता है कि कैसे जाना जाता है, तो क्या लिखेंगे? अपने आप बताएंगे कि हमने वो देखा था, वो बोल नहीं पा रहा था, बस हो गया था, ऐसा नहीं, ठीक है ना। कुछ आपको लिखना पड़ेगा और कुछ बातें आप अपनी लपबाजी भी कर सकते हैं, लेकिन जो कुछ लिखना है आपको वो सीख लीजिए। मानक बुद्धि परीक्षण अंकों पर आधारित कुछ श्रेणियां हैं, निम्नलिखित श्रेणियां। American association of medical retardation, तो एक शब्द अभी रिटार्डेशन के बारे में भी हम आगे डिटेल में चर्चा करने वाले हैं, तो रिटार्टेड के बारे में, तो retardation diagnosis and statistical manual of mental disorders four T R and international classification of diseases ten पर आधारित है। नहीं इतना याद रहेगा तो कुछ मत लिखिएगा, कह दीजिएगा अमेरिका में हुए शोध के आधार पर ऐसा किया जाता है, ठीक है ना। वर्ग और बुद्धि लब्धि उसकी क्या है, इस हिसाब से हम इसको करेंगे। गहरी मानसिक विकलांगता जब 20 के नीचे इसमें मान आता है, गहरी मानसिक विकलांगता। जब 20 से 34 के बीच आता है तो गंभीर माना जाता है। जब 35 से उनचास के बीच में तो मध्यम माना जाता है, मध्यम मानसिक विकलांगता। जब 50 से उनहत्तर, sixty nine, fifty to sixty nine, तो ये हल्की मानसिक विकलांगता और औसत बौद्धिक कार्य के लिए 70 से 84 के बीच में चाहिए, ठीक है ना। अपना लोगों का भी परीक्षण हम लोग करा सकते हैं, आप भी करा सकते हैं, ठीक है ना। ठीक है, सही काम कर रहा है अगर दिमाग तो मत कराइएगा, कहीं कम निकल आया तो समस्या हो जाएगी, लगेगा कि अरे इतना कम बुद्धि है, तो ये सब परीक्षण मत कराइएगा। खैर ये मजाक था, आप लोगों की बुद्धि बहुत सही से काम कर रही है तभी मेंस की क्लास पढ़ रहे हैं। क्योंकि रोग की पहचान केवल बुद्धि परीक्षण अंक पर ही आधारित नहीं है। केवल आप ऐसे निकाल लें, कई बार ये कम भी निकलेगा लेकिन व्यक्ति इतना विद्वान आपको लगेगा क्योंकि उसने अभ्यास बहुत किया होगा, मेहनत बहुत की होगी, और कई लोगों का ज़्यादा होगा वो बेवकूफ़ टाइप के होंगे। यही मैं कह रहा था कि आप लोग जांच वांच मत कराइएगा। इसलिए एक व्यक्ति के अनुकूल कार्य करने के लक्षणों को भी ध्यान में रखना चाहिए। रोग को पहचान कर करने के कठोर रवैये के साथ, ऐसा नहीं कि बिल्कुल कठोर रवैये के साथ उसकी पहचान करके हम चेक करा के और समस्याएं हो जाएंगी। इसमें बौद्धिक परीक्षण अंक अनुकूली व्यवहार की दर मापने के स्केल के आधार पर निर्धारित अनुकूलित कार्य अंक शामिल होता है, जो व्यक्ति के किसी परिचित द्वारा प्रदान की गई क्षमताओं के विवरण पर आधारित होता है। जैसे एक तो नापा गया, क्या जैसे जब चश्मा आप नपवाने जाते हैं, लगवाने जाते हैं, जब आपकी आंख में समस्याएं होती हैं तो एक तो मशीन से डॉक्टर चश्मा मोटा मोटा नाप के आपकी पावर निकाल लेता है, तो ये तो हो गया कि अंक दे दिया गया इतना पावर का लगेगा। उसके बाद में वो क्या करता है कि दिखाता है आपको, आप पढ़ो बताओ, तो अब मशीन ने नाप लिया तो इसकी जरूरत तो थी नहीं, तो ये व्यवहार वाली बात है, यानी कि पढ़ा के भी दिखाता है, मशीन पे पूरा विश्वास नहीं है। तो ऐसे ही इसमें भी होता है। यह मूल्यांकन परीक्षक की राय पर भी आधारित होता है, उसके सीधे उस व्यक्ति, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, की समझ बातचीत के माध्यम पसंद वाली भाषा के जरिए बात कर हासिल की है, ठीक है ना। तो इस तरह से ये किया जाता है। अब मानसिक विकलांगता से संबंधित शब्द और उनका इतिहास हम देखेंगे।
कुछ टर्मिनोलॉजी है, जैसे मानसिक स्वास्थ्य से जुड़े कुछ पेशा पेशेवर शब्द, इन शब्दों के उपयोग को हतोत्साहित करने का प्रयास भी किया गया है। जैसे यहाँ पे विकलांग की जगह दिव्यांग की बात हो रही है, नहीं अच्छा लगता है भाई, उनका क्या दोष है? क्या उनके माँ बाप चाहते थे ऐसा पैदा हो? माँ बाप का भी दोष नहीं है, लेकिन उन्होंने भाई केयर नहीं कर पाई। कभी कभी ऐसा भी हो सकता है, लेकिन हर समय माँ बाप को भी दोषी नहीं दिया जा सक ठहराया जा सकता। तो ना उनका है ना उनकी, तो ऐसे उनको बुरी नज़र से हम लोग क्यों देखें कि अरे वो विकलांग है, ये कोई अभिशाप थोड़ी ना है भाई, वो हैं जैसे हैं। अब उनको हमको हेल्प करनी चाहिए और उनको वास्तव में वो पूजनीय हैं। ऐसे लोग, ऐसे लोग तो पूजनीय हैं क्योंकि वो अगर कुछ कर पा रहे हैं तो बड़ी मुश्किलों के बाद कर पा रहे हैं। तो ऐसे लोगों की इज्जत करना सीखिए सब लोग। हम लोगों को ऐसे लोगों की बहुत ज़्यादा इज्जत करनी चाहिए, बहुत ही ज़्यादा। वो देवतुल्य हैं इतनी विपरीत परिस्थिति में अगर वो ऐसा कुछ कर रहे हैं। और कुछ मित्र हैं जो कि ये मेंस की क्लास वो ऑफिसर बनने वाले हैं, उनमें है कुछ थोड़ी बहुत ईश्वर ने उनको समस्याएं दी हैं, लेकिन उसके साथ वो मेहनत कर रहे हैं। हमारे पर्सनल कांटेक्ट में भी हैं लोग इसी ग्रुप से जुड़े हुए और चैनल से जुड़े हुए लोग, तो उन लोग को बहुत ही शुभकामनाएं, वो बहुत जल्दी सफल हों, क्योंकि ऐसे लोगों ने अगर कुछ किया है तो वास्तव में बड़ा काम उन्होंने किया है। सामान्य स्थिति में जो लोग कर रहे हैं ठीक है वो कर रहे हैं, लेकिन उन लोगों ने बहुत बड़ा काम किया है। संक्षिप्त नाम एक है रिटार्ड, यानी मध्यबुद्ध या टार्ड। अभी भी अपमान के रूप में इस शब्द का प्रयोग होता है। इंडिया में हो सकता है उतना नहीं हो, लेकिन विदेशों में होता है। 2003 में बीबीसी ने एक सर्वे कराया, इसमें रिटार्ड शब्द को स्पैस्टिक, अमेरिका में इसे आक्रामक नहीं माना जाता, और मोंग आपत्तिजनक हरकतें करने वाला शब्दों की तुलना में विकलांगता सूचक शब्द को ज़्यादा आक्रामक होने का दर्जा दिया गया। ठीक है ना, किसको? ये स्पैस्टिक रिटार शब्द को, ठीक है, रिटार शब्द को। तो अब ये तो एक शब्द ये हो गया। इसके अलावा जैसे एक क्रेटिन शब्द है, थायराइड संबंधी जन्मजात विकलांगता को कहा जाता है, जिनको थायराइड होती है बचपन से। सबसे पुराने और क्रिश्चियन के लिए फ्रांसीसी देसी शब्द के लिए इसको प्रयोग किया जाता था। इसका निहितार्थ ये था कि उल्लेखनीय बौद्धिक या विकासात्मक विकलांगता वाले व्यक्ति मानो, ठीक है ना, या अब भी ईसाई, मतलब इतने वो विकलांग हैं बौद्धिक रूप से तब भी वो ईसाई हैं, और उनके साथ बुनियादी मानवीय गरिमा के साथ सलूक किया जाना चाहिए। फिर माना गया कि अगर ऐसा है उसके बावजूद भी ईसाई हैं तो उनके साथ ऐसी व्यवहार ऐसा किया जाना चाहिए। उसका कारण दिया गया कि इस तरह के हालत वाले व्यक्ति पाप करने के भी अयोग्य माने जाते हैं, क्योंकि ये पाप भी नहीं करेंगे, इसलिए इन्हें मसीह की तरह माना गया। समझ रहे हैं, देख लीजिए ये स्थिति है वैश्विक स्तर पे।
मंद बुद्धि का लंबा इतिहास रहा है, अगला शब्द ये है। यह ज़्यादातर पागलपन के साथ जुड़ा हुआ है। मंदबुद्धि और पागलपन के बीच अंतर मूलतः इनकी शुरुआत के समय के आधार पर परिभाषित किया गया था। मंदबुद्धि का प्रयोग वैसे व्यक्ति के लिए किया जाता था जिनके जीवन के प्रारंभिक काल में ही मानसिक कामकाज में खामी दिखने लगती है, जबकि पागलपन शब्द का उपयोग उन व्यक्तियों के लिए किया जाता है जिनमें वयस्क होने के बाद मानसिक कमियां विकसित होती हैं। मंदबुद्धि और पागल देख लीजिए, जब वो बड़े हो गए, वयस्क हो गए, तब भी उनमें खामियां हैं, तब उनको पागल। उन्नीस अठारह सौ नब्बे के दशक के दौरान मंदबुद्धि शब्द का प्रयोग उनके लिए किया जाता था जो मानसिक कमियों के साथ पैदा हुए, और 1912 तक मंदबुद्धि का वर्गीकरण अब क्या हो गया, बेवकूफ, हीन बुद्धि और कमजोर दिमाग वाले व्यक्ति के लिए किया जाता था, और यह पागलपन वाले से अलग था जो बाद में जीवन काल में दिखता है। तो इस तरह के, जैसे अभी भी तो ऐसे किसी को बेवकूफ़ वकूफ़ बोलना नहीं चाहिए, हम लोग बोल देते हैं, आवाज़ से बोलना बंद, क्योंकि ऐसी ये बोलेंगे तो उसका दिमाग कमज़ोर हो जाएगा, तो समस्या हो जाएगी। ठीक है, तो आज से बेवकूफ़ वकूफ़ किसी को मत बोलिएगा। अब अगला है बेवकूफ़। बेवकूफ़ शब्द जो है यानी बौद्धिक विकलांगता में सबसे ज़्यादा स्तर के लिए इंगित किया जाता है, यानी कि बिल्कुल बुद्धि नहीं होना, जहां मानसिक उम्र दो साल या कम की होती है और व्यक्ति सामान्य शारीरिक खतरों के खिलाफ खुद की सुरक्षा नहीं कर सकते। इस शब्द ने धीरे धीरे गहन मानसिक विकलांगता की जगह ले ली। अब हम लोग तो नॉर्मली ऐसे बोल देते हैं बेवकूफ़ कहीं के, कुछ समझ में नहीं आया, मजाक में भी छोटे बच्चे, तो ये सब देख लीजिए कितनी गंभीर समस्याएं हैं और कितने बड़े बड़े ये शब्द हैं। हीन बुद्धि का संकेत एक बौद्धिक विकलांगता की ओर है जो मूर्खता की तुलना में कम तीव्र है और कोई जरूरी नहीं कि वंशानुगत हो हीन बुद्धि। अब यह आमतौर पर दो श्रेणियों में है, गंभीर मानसिक विकलांगता और सीमित मानसिक विकलांगता। आप लोग सोच रहे होंगे कि इसको पढ़ते पढ़ते मानसिक विकलांगता मतलब लग रहा है समझ में नहीं आ रहा है, तो ऐसा नहीं है। ये थोड़े से साइंटिफिक अप्रोच वाले शब्द हैं, जितना याद रहेगा लिखिएगा, लेकिन अच्छे से इसको समझ लीजिए तो अपने आप भी लिखेंगे तो वो मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि आपको यहाँ पर मार्क्स लेना है, ना कि कोई साइंटिफिक डेवलपमेंट में आप भागीदारी कर रहे हैं कि आज बिल्कुल रिसर्च करके रख देना है। थोड़ा बहुत टर्मिनोलॉजी आपको डिफाइन करना आना चाहिए। मंगोजिज्म यह एक मेडिकल शब्द था जिसे डाउन सिंड्रोम वाले लोगों की पहचान करने के लिए इस्तेमाल किया गया। कुछ अस्पष्ट कारणों से मंगोलियाई पीपुल्स रिपब्लिक ने चिकित्सक समुदाय से अनुरोध किया कि मानसिक विकलांगता के अर्थ में इस शब्द का उपयोग बंद किया जाए। 1960 के दशक में उसके अनुरोध को चिकित्सक समुदाय ने तब मान लिया जब डब्ल्यूटीओ ने यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन सहमत हो गया, सहमति दे दी। चिकित्सक समुदाय में इस शब्द का इस्तेमाल नहीं किया जाने लगा। ठीक है ना, तो इस तरह से ये हुआ। विशेष शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षा देने योग्य यानी कि शिक्षा ग्रहण के काबिल मानसिक विकलांग व्यक्ति शब्द का प्रयोग उस एम आर है ना, अब यहाँ पे एम फॉर मेंटल यानी मेंटली और आर से रिटायर्ड, तो एम आर अगर लिखा मिलेगा आपको तो ये मानसिक विकलांगता के लिए ये शब्द यूज होता है, ये ध्यान रखिएगा एम आर, ठीक है ना, रिटार्डेड।
तो इनके लिए किया जाता था इसका, जिनकी बुद्धि परीक्षण क्या आता था 50 से 75 के बीच, और प्राथमिक स्तर में ही थोड़ी देर से शैक्षिक प्रगति वो करते थे। प्रशिक्षण देने योग्य यानी कि ऐसे व्यक्ति जिनको प्रशिक्षण ग्रहण करने के काबिल हैं, मानसिक विकलांग व्यक्ति ऐसे जो प्रशिक्षण ग्रहण करने के काबिल हैं, उनकी बात इसके अंतर्गत होती है। वैसे छात्रों के से संदर्भित जिनमें बुद्धि परीक्षण अंक 50 से कम है, लेकिन जो अभी भी आश्रय व्यवस्था जैसे एक सामूहिक घर में व्यक्तिगत स्वच्छता व अन्य जीवन कौशल सीखने के लिए वो सक्षम हैं, वो ऐसा सीख सकते हैं। तो ये दो कैटेगरी कई क्षेत्रों में ये गंभीर और सीमित मानसिक विकलांगता के रूप में प्रतिस्थापित किए गए हैं, जबकि नाम में भले ही बदलाव किया जाए, व्यवहार के अर्थ मोटे तौर पर वही रहते हैं। ठीक है, अब एक शब्द देखिए रिटार्डेड है, जो अभी हमने देखा था ना, तो रिटार्डेड लैटिन शब्द रिटायरेडर से ये बना है, जिसका मतलब होता है धीमी गति से, देरी से, पीछे की ओर या बाधा। आप उसमें डाल के देखिएगा डिक्शनरी में, यही मिलेगा इसका अर्थ। 1426 में तथ्य या क्रिया जो परिचालन या समय को धीमा कर देती है, इस रूप में ये शब्द आया। जब इस रूप में यह आया तो मानसिक रूप से विकलांगता के संबंध में रिटार्डेड शब्द का पहला रिकॉर्ड अठारह सौ पंचानवे में दर्ज किया गया। विकलांगता शब्द का प्रयोग बेवकूफ, मूर्ख, हीन बुद्धि जैसे शब्दों की जगह इस्तेमाल के लिए किया गया था, क्योंकि यह एक अपमानजनक शब्द नहीं था, इसलिए इसका उपयोग किया गया। 1960 तक इस शब्द में आंशिक रूप से अपमानजनक अर्थ भी आ गया। मानसिक विकलांगता जैसे संज्ञा खास तौर पर अपमानजनक अर्थ में देखी गई। 2010 में विशेष ओलंपिक बेस्ट बडीज और 100 से अधिक अन्य संगठन दैनिक बातचीत में आर शब्द, एन जैसा शब्द है ना, का प्रयोग खत्म करने में प्रयास करने लगे, मदद करने लगे कि ये इसका प्रयोग खत्म हो जाए। कहने का मतलब वैश्विक स्तर पर यह प्रयास हो रहे हैं कि विकलांगता जैसे शब्द को खत्म किया जाए, जिससे कि जो व्यक्ति इससे पीड़ित है उसको बुरा ना लगे। जैसे इंडिया में भी हुआ, भारत में विकलांग की जगह दिव्यांग का उपयोग। मानसिक विकलांगता के लिए प्रयुक्त इन कई शब्दों से जुड़े शायद नकारात्मक संकेतार्थ हालत के बारे में समाज के रवैये को प्रतिबंधित करते हैं कि लोग कैसे इन लोगों को ट्रीट करते हैं, कैसे इन लोगों से व्यवहार करते हैं। समाज के तथ्यों के बीच में प्रतिस्पर्धी इच्छाएं दिखती हैं और कुछ तटस्थ चिकित्सक चिकित्सा शब्द चाहते हैं तो कुछ दूसरों को अपमानित करने के हथियार के रूप में भी इसको इस्तेमाल करते हैं। यहीं पे इसको हम समाप्त कर रहे हैं। आगे हमको अभी शारीरिक विकलांगता, जो सामान्य विकलांगता आप लोग जानते हैं, उसके बारे में भी बात करनी है। इस लेक्चर में नहीं हो सकती क्योंकि बहुत लंबा लेक्चर हो जाएगा। इसको आप लोग तैयार करिए अच्छे से। मिलते हैं अगले लेक्चर में। चैनल अगर आपको ठीक ठाक लग रहा हो तो इन चीज़ों को आप दूसरों तक पहुंचा सकते हैं। कंटेंट अगर अच्छा लग रहा हो चैनल के बारे में दूसरों को बता सकते हैं। अगर आप समाज सेवा करना चाहते हैं तो, है ना, क्योंकि इसके लिए आपको कोई बैंक के अकाउंट में पैसा नहीं मिलने वाला है, ना आपके मार्क्स बढ़ने वाले हैं। अगर आपको मन करता है कि दूसरों की मदद करना चाहिए तो आप कर सकते हैं। अगर इस चैनल से आप जुड़ना चाहते हैं तो इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। पढ़ते रहिए अच्छे से। अगली क्लास में, अगले लेक्चर में मिलते हैं। Thank you, thank you very much.